आज की इस वीडियो में मैं आपको 6 ऐसे स्टेप्स बताऊंगा जिसे अगर आपने कर लिया तो 100% जो आप चाहोगी वो आपको मिलेगा सारे स्टेप्स बहुत ज़रूरी है अगर आपने एक भी स्टेप्स को स्किप कर दिया तो ये प्रूवन टेक्निक आपके लिकाम नहीं करेगी हमारा माइन बेसिकली दो हिस्सों में बटा हुआ है पहला है कॉंशेस माइन यानि सचेत मन और दूसरा है सबकॉंशियस माइन यानि अवचेतन मन Conscious और Subconscious Mind हमारे जिन्दगी को चलाते हैं आप अपने जिन्दगी में जो कुछ भी कर रहे हो ये Subconscious और Subconscious Mind ही कंटोल करते हैं हमारा Subconscious Mind बहुत ज़्यादा पाउरफुल होता है आपकी जिन्दगी के 90% डिसिजन आप नहीं लेते हैं बलकि ये Subconscious Mind ही लेती है आप अपने Day-to-Day Life में जो भी information अपने 5 sense के द्वारा लेते हो वो information हमीशा के लिए आपके Subconscious Mind में श्टोर हो जाती है हमारा Subconscious Mind बहुत पाउरफुल है इसकी मदद से हम अपने जीवन में जो भी चीच चाहे वो हासिल कर सकते हैं बस हमें अपने Subconscious Mind को कंटोल करना है Subconscious Mind को कंटोल करना पॉसिबल नहीं है लेकिन हम उसको अपने हिजाब से रीप्रोग्राम कर सकते हैं और रीप्रोग्राम करने की इस टेखनीक को हम आटो सेजेशन कहते हैं हम अपने माइन में Positive Information और Successful Thought को Feed कर सकते हैं बार-बार उन Thought को बोलके ऐसा करने से आप Indirectly अपने Subconscious Mind में Positive Information फीट कर सकते हैं जब हमारा Subconscious Mind टोटली ट्रेन हो जाता है तो हमारे माइन में Creative Intelligence जिसको हम Sixth Sense कह सकते हैं वो डेवलप हो जाती है तो चलिए जानते हैं वो Six Steps क्या है जिसको Follow करके आप अपने जीवर में कुछ भी हासिल कर सकते हैं Step No.1 Fix in Your Mind What You Want ये सबसे Important Steps में से एक है कई लोगों को तो ये भी नहीं पता कि उनको असल में क्या चाहिए Napoleon Hill जो एक बहुत बड़े writer है उन्होंने ये कहा है कि अगर आपके पास Definiteness of Purpose है तो उस चीज को पाने के लिए आपने आदा Steps पार कर लिया है मान लीजिए कि आप एक Businessman हो और आपने अभी अभी अपना Business Start किया है और आपने ये Decide किया है कि आपका गोल है कि आपकी Company जो किसी भी फील में हो सकती है वो इंडिया की No.1 Company हो और उस Company के कारण आपकी Income करोडों में हो Step No.2 Establish a definite date when you intend to possess your desire सिर्फ ये सोच लेने से कि मुझे ये चीज चाहिए ये काफी नहीं है आपको एक Date fix करना पड़ेगा कि कब तक आपको अपने गोल को Achieve करना है अगर आप वही बिजनेसमेन हो तो आपको ये Decide करना पड़ेगा कि कितने समय बाद आपकी Company इंडिया की No.1 Company बनेगी मान लीजिए आपने Finally ये सोच लिया है कि 10 साल के अंदर आपको अपने गोल को Complete करना है तो आपने Second Step को भी अच्छे से Complete कर लिया है Step No.3 Determine Exactly What You Intend To Give In Return For The Goal You Desire इस दुनिया का एक Simple सा Rule है इस दुनिया में Free में कुछ नहीं मिलता यानि आपका इतना बड़ा गोल कि इंडिया की No.1 Company और करोडों में Income ये भी आपको Free में नहीं मिलेगी अगर आपको अपने Goal को पाना है तो आपको उसके बदले में कुछ देना पड़ेगा जैसे आप ये Decide कर सकते हो कि आप अपने Goal को पाने के लिए कुछ Sacrifices कर सकते हो आप अपने काम को पूरी Consistency के साथ करोगे Conferred Zone से बहान निकलोगे Procrastination को त्याग दोगे और किसी भी हालत में Give Up नहीं करोगे इस Step को Follow करने से आपने अपने Goal की तरफ एक और Step बढ़ा लिया है Step No.4 Create a definite plan for carrying out your desire and begin at once Whether you are ready or not ये Steps आपको आपके Goal को पूरा करने के लिए सबसे Important Step का मतलब ये है कि आपको अपने Goal को पाने के लिए आपको एक Organize Planning करनी पड़ेगी जैसे आप अगर वो Business Man हो तो आपको ये Plan करना पड़ेगा कि आपकी Company ये की Growth कैसे होगी आपकी Company कौन-कौन से Service प्रवाइड करेगी जो Service पूरे इंडिया में कोई और Company नहीं प्रवाइड करती है आप अपने Company में इतने Employees रखोगे और एक Team जैसे कैसे काम करोगे और इसके साथ आपकी Company income कैसे जनरेट करेगी Step No.5 Write all the information that you get from the previous four steps and stick it to a place where your eyes go through ये Step थोड़ा illogical लगता है लेकिन ये Step बहुत important है इस Step के हिसाब से आपको सारी information को एक paper में या किसी और चीज में लिख लेना है जो information आपने decide की थी पिछले 1st, 2nd, 3rd और 4 steps में और ऐसा लिख कर वहाँ stick कर देना है जहां आपकी नजर हर समय उस paper पे या किसी और चीज पर हमेशा रहे इसका मतलब ये है कि जिस paper में आपने वो सारी information लिख कर रखा है अब उस सारी information को पढ़ने का समय है जो भी information आपने लिखा है उसे आपको रोज सोने से पहले और सुबह उठने के बाद पढ़ना होगा लेकिन से पढ़ने से कम नहीं होगा आपको उसे emotionally imagine करना पढ़ेगा last के दोनो steps subconscious mind में auto suggestion देने का काम करेंगे आपके लिए और अगर आपने ये six steps को अपने गोल के अचीव होने तक रोज किया तो आपका subconscious mind खुद कुछ ऐसा उपाय निकाल लेगा जिससे आप अपने गोल को अचीव कर लोगी Thomas Elva Edison जिन्होंने बल्ग की discovery की थी उन्होंने खुद stamp लगा कर इसको approval दिया था और कहा था कि जो भी व्यक्ति इस six steps को अच्छे से follow करेगा उसको उसको गोल अचीव हो जाएगा बहुत सालों पहले एक देश की military ने दूसरे देश में जाकर लोगों को मानने की कोशिश की और उस देश पर राच करने की भी कोशिश की तो उस देश के military head ने एक बड़े ship में अपने सारे soldiers को लोड करा लिया और उस ship को अपने दुश्मन देश की तरफ ले जाने लगा वहाँ पहुशने के बाद जैसे ही सारे military उस ship से उतरे तो military head ने एक बड़ा फैसला लिया उसने अपने ship जिससे वो आये थे उसने उससे जला दिया उस देश से बिना किसी ship के वापस जाना possible नहीं था इसलिए military head ने सारे soldier से कहा कि अब उनके पास वापस लोडने का कोई उपाय नहीं है या तो वो जंग जीत कर वापस लोटेंगे या तो वो शहीद हो जाएंगे और उसके बाद सारे soldier ने अपने मन से जंग छोडने का खयाल उस ship की तरह जिला डाला और उन्होंने अपनी पूरी power से जंग लड़ी और वो finally जीज गए तो अगर आप किसी भी सीड में हो अगर आपने छे स्टेप को आटो सेजेशन टेकनीक के साथ कर लिया है उसके साथ आपने भी अपनी जिंदगी के ship को जला दिया है तो आपका अपनी जिंदगी में successful होना तैय है तो चलिए quick revision कर लेते हैं वो 6 सबसे important steps का step number one हमको ये पता रहना चाहिए कि असल में हमको क्या चाहिए step number two हमको ये भी पता रहना चाहिए कि हमको वो चीज कितने समय बात चाहिए step number three उस चीज को पाने के लिए हम उसके बदले में क्या दे सकते हैं ये भी हमको पता रहना चाहिए स्टेप नमबर 4 उस चीज को पाने के लिए हमें एक definite plan बनाना पड़ेगा जिससे हम उस चीज को execute कर सके स्टेप नमबर 5 हमें उस चीज को एक paper में लिखना है और स्टेप नमबर 6 हमें रोज रात को सोने से पहले और सुबह उठने के बाद रोज उसे पढ़ना चाहिए अगर आपको यूडियो अच्छ लगा हो तो लाइक कीजिए अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेन नोडिफिकेशन को दबा दीजिए ताकि आपको ऐसी वीडियो की नोडिफिकेशन मिलती रहे